हलो गाइज मैं प्रभजुत को और वेलकम टू हेच जे न्यूज हर एक दिन की नई खबरे पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि इसकी वज़ा से आप जूडे रहें और आप तक नई नई खबरे पह है में हुआ पानी कम तो खुल गए 3400 साल पुराने राज यहां लोग हुए यह सब देखकर है ना जब जहां दोस्तों आप देख रहे हैं HG News और मैं हूँ आपके साथ सुरभी इराक के कुर्दिस्तान में हुई है एक ऐसी ही अनोखी खोड जहां आपको बताते कि एक जला है यह वैग्याने को को भी बहुत हैरान कर रही है आपको बता देखिए टिग्रेस नदी के तट पर बने मोलुस बांध पर पानी कम होने की वजह पाई गई है इसका श्रे कुर्दिस जर्मन शोद करताओं को जा रहा है पुरा दत्तव विभाग की लोगों ने 2010 में इस वो जो अवशेश हैं वो बहुत ज़ादा पुराने हैं और आपको बता देखिए कि हम इतानी समराज का राज्य हुआ करता था ऐसी बात सामने निकल कर आ रही है महल की मारत को बेहत खुब्सुरत तरीके से डिजाइन किया गया था ऐसा लगता था कि उस दौरान भी काफी अच्छी डिजाइन हुआ करते थे बनाने के लिए मोटी मोटी दिवारे हैं और अलग-अलग कमरों में प्लास्टर की दिवारे भी वहां पर पाई गई हैं खुदाई के दौरान लाल नीरे रंग की पेंटिंग्स भी मिली हैं बताया जाता है कि उस दौरान भी लोगों को चितरकाली में बहुत जादा मन लगा करता था या फिर उसकी रुची होया करती थी यह महल जो है मूल रूप से 65 फिट मतलब 22 मीटर उचा था यह जानकारी साम्यारी है 34 साल पुराने इस महल में छोटे छोटे दस पत्थर मिले हैं जिस पर कुछ लिखा है जी हाँ आपको बता दे कि इन पत्थरों को क्यू नीफॉर्म टैबलेट कहा जाता है दरसल दसल नीफॉर्म लिखने की प्राची निशेली है इन पत्थरों पर क्या लिखा है इसके अन करें कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं धन्यवाद शुक्रिया अगर ये खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग एचजे नियूज